नमस्ते विद्यार्थि मित्रू, स्वामी नारण संप्रदाईना कवियो निवात आपने चोरण करी। कविर पन्थी संतो नी वानी जे लूक ब्रिय निवडी छे, ते भान साहेब थी लई अने जिवन साहेब सुधी ना संतो नी वानी छे। अधार्मा सैका थी ओग्रिस्मा सैका ना पुर्वार्द सुधी, आ कवियो नी कविता धारा वहती जुवा मले छे। आ बधा संतो परम तत्व माटे जेनो कविर वारंबार प्रयोक करता ए साहेब शब्द पोता ना नाम पाछल लगावता जेमके भानदास के रविदास ने बदले भान साहेब, रवि साहेब वगे। आ संत कवियो पासे थी आपड़ने परम तत्वना शाक्षात कारना आननमाई अनुभवने वर्णोती कविताओ मले छे। आ संतोनी वाणीमा योगिक क्रियाना पारिभाशिक शब्दो खुब प्रमाणमा प्रयो जायेला छे, तेथी योग मार्गनी प्रक्रियानना समजनारा माटे आ अगम वाणी के गुड वाणी के गहन वाणी बनी रहे छे। आ वाणी बिन संप्रदाईक होवा साथे, बिन उज़्यात वर्णना भाविक पत्त जनोमा विशेश रूपे प्रबर्तती हती एपन नोंधबु घटे। अहीं सगुण भक्तिनी ने, निर्गुण भक्तिनी उपासना करवामा आवी छे। आमना केटलाक संत कवियो घरबार धरावता हता। इटले के गुरुहस्ती होवा छता अंतर्थी विरक्त हता। तेमनी वाणीमा स्वाभाविकता अने सुन्दर्त होवा साथे वेधकता पण जुवा मले छे। आ संतोनी अगम्वाणीमा कबीरनो रहस्यमैवाद, गोरखनाथनो योगमार्ग, सुफियोनी रागमस्ती, तेमज वैष्णवोनी प्रेमलक्षणा भक्तिनो अदभूत संयोग थैलो जुवा मले छे। आजेतो गुजराती साहित्यमा संत वाणी अने संत साहित्य जेवो एक अलग्थीज संसोधन संपादन नी दिशा एक अलग्थीज खुली छे, ए आ वाणी नोज प्रभाव छे। आमाना मोट्य भागना संतो सवराष्ट्र मा थै गया छे। तेवो समाज ना विविद स्तर माथी आवतना हता। भाण साहिब अने मोरार साहिब सवराष्ट्र ना न हवा छता तेमनी काव्य प्रवरुत्ती सवराष्ट्र माज थै हती। आ संतो नो साहित्य गुजराती साहित्यमा बोज मुलेवान छे। डुक्टर रमेज जानी आ संतो ना सर्जन विश्य जनावे छे। संसार अने आचार विचार, ग्णान अने भक्ति, मोह अने माया, वैराग्य अने योग, जीव अने जगत, आत्मा अने परमात्मा, प्रभु अने गुरुमैमा। एमना मिलन अने विरह, अगम अने निगम ना रहस्यो, आ सव ए संत जनोये क्यारेक सिधी साधी भोडी अभिदा थी, क्यारेक अवडवानी नी मारमित्ता थी, क्यारेक वैदांतिक परिभाशा थी, क्यारेक योग मार्गी या शब्द संकेतो थी, तो क्यारेक बक्तिनी पदावली अने आवेग्थी प्रकट कर्या छे। नीज आत्मानु भवना उद्रेक थी। आ शब्दों या महत्वना छे। नीज आत्मानु भवना उद्रेक थी। पोताना आत्माना अनुभवना स्वानु भुती ना आवेग्थी। एमने आ वाणी रची छे। आवां भजनिक संत कवियों नियादी मां सौथी पहलू नाम भान साहिबनों छे। आठा नामना भरवाडे आंतर ग्नान करावी होते। दिलमा दीवो थाता तेमने वैरागियों उपज्यों। ग्रुहस्ती हवा छता आंतर प्रकाश लाधवा थी। तेवों संसार्थी पर रै औने नीज मस्तीमा भजननुगान करी शेक्या हता। तेमने चालीस छेटला शिष्यों होवानु मानवामा आवे छे। आ चालीस शिष्योंनी फोज ए भान फोज तरीके ओलखा दी। शिष्योंना समू साथे तेवो गुजरातने समगर सवराष्ट्र मा फरता रही लोकोंना अंतर मा पन अजवाडा पाथरता रहा छे। इस विशन सतरसो पंचावनमा तेमने जीवता समाधी विदेली एमु तेवामा आवे छे। एमनी अगत्यनी लोकप्रिय रचुनावमा सदगुरु मला सहजमा जहने सतनों शब्द सुणावयो अथ्वा मन रेवन्त चड़ीने मा करोर माडा पच्छी थाशो पाडा अने हंसो हालवाने लागयो कायानों गड भागयो जेवी लोकोंने सचेत करती मानीती भरेला तेमने घणा पदो लख्याँ छे अने ए पदो लोकप्रिय पन निवढ़्यां छे। ए पच्छीना बीजा संत कवी छे रविदास अथ्वा रविराव अथ्वा रविसाहेब। रविसाहेब विशे टुकमा वाद केरिये। पुर्वाश्रम मा रवजी वणिक तरिके और खाता रविसाहेब गुरु भानसाहेब ना संसर्गे रविसाहेब बन्या। एटले के तेवो भानसाहेब ना शिश्य हता। पानसाहेबना संपर्कमा आवतां तेवो पन पानसाहेबनी जहमज अंतर्थी विरक्त बन्या। तेमने हिंदी अने गुजराती मा अग्नान वैराज्यनो बुधापता गणा पदो भजनो निरचना करी छे। तेमना प्रजामा अत्यांत लोकप्रिय निवडेला भजनो मा विवित भावानु गुतीनु निरूपन थायलू अपने जोवां मले छे। जेमके संतो रमता राम हमारा मा संत कविना आंतरदर्शननो भाव। लावो लावो कागणने दोत लखिये हरीने रे मा गुपी विरहनो के सखी भाव। नुरते सुरते निर्खो एना घड़ना रानने पर्खो आ कोणे बनावयो पवन चर्खो। मा अध्यात्मनी साथी समझ माणो भत्तिभाव सुन्दर रिते निरुपायलो जोईश्य काई छे। एवी जणनन जालरी वागी रे मेतो जोयू तखत पर जागी रे तेमद जागी ने जोता सपनू समाई गयू। वगेरे पन लोको मा आने भजनी को मा प्रिये थाई पड़ेला तेमना नोंद पात्र भजनो छे। आजे पन जणन जाँजरी जालरी वागी ए अपने घणा भजनी कोना कंठे सांभडिये छिए। पोताना केटलाए पदोमा तेमने गुरु भणदासने पुज्य भाव थी स्मर्या छे। गवि साहिबनी भजनवाणी नू पन गुजराती साहित्यमा खुब आगमू स्थान छे। आजे हाटलू फरी आपने विजां कमिर्पन्थी संतकवियो विशे नेक्स्ट एपिसोड मां जोईशू अत्यारे रजालों आउजू। आपू गजे हाट।